लेगा भी question answer session सवाल जब आपका प्रोग्राम है अभी घंटा चलेगा जो भी आपकी family में बच्चे हों बड़े हों बजरुग हों या फिर आपके रिष्टेजार हों कोई उनको भी आप message कर दें उनको phone कर दें और जो आपकी company में हो फैक्टरी में हो या फिर आपके organization में जो भी जिनको भी जो जो भी आपके वेल वीशेर्स हैं सबको आप phone कर दें कि जो भी health issues है उसके बारे में question answer करें क्योंकि मैं पिछले कुछ महीनों से live हो रहा हूं YouTube पे तो बड़े सारे लोग सबाल पूछते हैं मैं तो उनका सीधा साथा आंसर देता हूं जो practical way में आप घर कर सकते हैं किसी को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर शुरुआती तोर पर हम उसको पैचान लें और अपना खान पर नैसेंस उधार ने तो तो अगर अगर आप मैंने पिछले एक हथे में काफी सारे वीडियो पोस्ट की थी इस पे यूटूब पे बेल पत्र के हमें क्याला मिलते हैं जामुन का कैसे फैदा है कैसे नीची है क्या उसके नियम होते हैं जरूर देखें मेरी हैजलेटर वीडियो दिखाओ एक बर यही जो यूटूब का चैनल है यह देखिए और यह मेरा फोन नंबर भी है मेरे स्टाफ का नंबर भी है यह फोन नंबर भी है मेरा 8930541955 तो इस पर मेरे उनलाइन उसके कंसल्टेशन के लिंक भी आते हैं और मेरा यह यूटूब चैनल है जग दंबा बेभी के तो इसकी सब के बारे में वीडियो इस पर आलड़ी है वैसे फिर भी मैं चाहता हूं कि जो भी आप यह हमारा लेंडन नंबर भी है 0184205550 तो यह देखें यह हमारा होस्पिटल है यह तो यहां पर सुबह शाम तो बहुत भीड होती है संडे है तो मैं संडे को फ्री होता हूं तो इसलिए फिर मैं इसका यह कृशन आंसर शैसन लगता हूं संडे को तो जो भी आपके कृशन है डिटे सब्सक्क्राइब million मिलन तो जाथ उसे बोल सब्सक्राइब जब ज्यादा लोड पर जाएगा एक्टिव वायरस का तो उसे कैदेंगे बिमारी होगी इसी तरह से शीवलिंग से जड़ा सा रेडिशन जब मिलता है में किसी कैंसर है तो कैंसर रेडिशन से ठीक हो आता है तो थोड़ी दर के लिए माथा इस पर्श करते हैं हाथ सपर्श क तो बेल पत्र का रेडियेशन को दिन भर मोबाई अशयक करते हैं तो इस में तो बचातें जल्दी गर ने योगा किया मालिश करी घर योगा किया पर सायर के危 parce चबाते काने कडबे में बेट नीमा के पट्टे चबा या फिर ले सकते हैं तो यह हमारी बोड़ी को डिटोक्सिफाई करती है और उपर से बेर पत्र तो बहुत ही अच्छी चीज़ है इसका जरूर आप उठाएं कोलेश्टोल कम करने के लिए सच्छा मैं आपको धारान की क кадंब करने के लिए दूद या दूद से बनाशने कोलेस्टॉल के लिए एनिमर प्रोडर्स चोड़ने सब्सक्राइब हमारी तरह से जिन्द की जिनी है मैं तो बताता हूं कि जो हमारी फैमिली में चार लोग हैं लोग यह सों में है जब थोटी थी थी फोटा है बेटी मेरी अब बढ़ी होगी 14 साल की बेटा 23 साल हो गया तो जो मैं और वाइफ हम दोनों लोग पिछले 15 सालों आधायम काना खाते है और पिछले छह साल में एक टाहिए फास्तिग है अब चतुर मास्य उधियोग गया जुलाइ एक संबरक्टूपर सामना भादों आसूश कार्टे कि इसमें एक टाम खाना क्शा आप लिए बड़ी क्वाइब कोशिश करने की कि दोई टाइम खाना खाएं रोग कभी कोरेशाल नहीं बड़ेगा बीमारी नहीं होगी ऑफिर बारिट लगाता हो दोड लगाता हो यह फिर वेट लिफ्टिंग करते हो वह तो भारीस राजमा छोले पनीर मतर पराथा और यह बारी नाले जिसे की फिर बोडी में टॉक्सिक मैट्रियल सी कठे होंगे उससे दिक्कत होती है अगर दवाई लेनी है कोलेश्टोर कम करने के लिए एक तो अर्जुन की चाल का काड़ा ले सकते हैं अर्जुन की चाल होती है हमारे पस रखी भी है तो उसका काड़ा सुबह शाम ले या फिर हर्द चाल को अनकी राज महिंद्रा जी के पिताजी की उम्र साट साल है 110 किलो वजन है उनका मेरी भी 52 साल हुम्र है मेरा 46-47 किलो वजन रहता है पिछले 35 सालों से फूर लास्ट थर्टी फाइव यर्स मेरा 45-47 किलो वजन रहता है क्योंकि हम दू टाइम खाना खाते है इनको कि तो आप इनको भी एक्टिव मनाएं 110 किलो वजन है इनका पत्ते दें इनको कड़वा खाना दें के वर मीठा दूद्र दूसरे बरिशी ना ले फल बहुत जादा ना देंको फल भी कड़वे दें जैसे जामुन दे जैसे अनार दे तो इस तरह से बबुगोसा थोगा दे तो चावल आलू इनको देने नहीं है चावल और मिस्याटी की रोटी ने इनको चलाएं फ्राइं को कोशिश करके और क्रोनी किड्नी डिसीज में तो जितना बोडी का सर्गूलेशन अच्छा होगा उतना ही होगा क्रेटनी निनकी ढाई है तो को ऐसी बात ने रिवर्सिब पर मैंने हर बिमारी के बार में इस यूटूब चैनल पर वीडियो मनाई है तो यह नंबर भी है देखिए और यह जो यूटूब चैनल हर डिसीज के बार में वीडियो है तो वीडियो देखें आप यह मेरे पापा है अठासी साल के ओगे 89 साल 90 साल के आज पास इनकी उम्र होने वाली है तो यह सो परसेंट हेल्दी रहते हैं ठीक हैं पाप हैं मेरे तो यह मांगे राम को उपताई यह एथे घर में उनके साथ फोटे इनकी तो यह यह साड़े चार घंटे सुबह योग करते हैं तीन तो आप ऐसे इनको मोटिवेट करें जिसे कि वो लंबी लंबी वॉक करें योगा करें आज इतना चलेंगे तो तो चल नहीं सकते तो ऐसे ना करें आप सब्सक्राइब सब्सक्राइबु हो तो उसके लिए करती शारा वजन नयुक्त वर्जन करें इनका उसके लिए करवी चीज़ नासी में तो फिर के शाये बाद करेला चॉस करें ना चुने रोड़ दे सकते हैं या फिर लोकी का जूसते लोसके ना दें पर एसपद्गाए नाने प्र नगें इनको फिर 11 वजे खाना दें दाल रोटी सब्जी फिर दोपैर में थोड़े से फल दें कड़वे फल दें तो अच्छा अनार वगरा फिर इनको शाम को 6-7 तक साथ में के बाद कोई चीज नी खानी जिसको निरोगी नहीं तो सूरत सिपने के बाद खाना ना खाएं साथ में स कुछ लेना हो तो अर्जुन की चालका काड़ा है चाय वगरा नहीं देना कभी चाय कोफी शर्बत जितना भी शर्बत खाएंगे तभी इंट्रमेंटर फास्टिंग हमारी खतम हो जाएगी इंट्रमेंटर फास्टिंग को फोलो करें फिर इने फैदा मिलेगा और साथ में म दोहर बटी पतंजरी के आती है में दोहर बटी देने के गुली सुबह शाम एक त्रिफला गूगल एक एक सुबह शाम दे बड़ा फर्क पड़ेगा एक महने में इनका काया प्रट हो जाएगा दो गंटे इसे सुबह योग करवाएं अराम अराम से प्यार से दो गंटे अन सब्सक्राइब करते हैं उनके साथ ही वह मोटिवेट भी करते रहेंगे आपको लाइव देखें नाम से यूटूब पर आता हुंका आसा चैनल पर तो उस पर देखें प्रट लिवर जैसे पता करें या उपाई है फैटी लिवर फैटी लिवर है कि खाया पी यह हमने खाना पीना खाली आप पाचन नहीं पारा खाना पीना खाया को लेजे से पर रखावा है आलस है दिन में इनके रनिंग की शक्ति निया पांच किलोमेट की दोड नि लगा यहां फूblick कि श्क्रफिंग को फिता सी बने को फैटी देत कि वह स्कुमों करते हैं जिसका आपचन फेज्ब हुआ मिल्क्न नहीं करने सब लागी सब्जे दार की डेलर इस सब्सके बने नहीं जो अपिक और उन जोन पूधिंगा तो बाकि अगर पया बोड़ी में तो मालिष मिलना चाहिए तिल के तेल से अट आइक हमारे हमारे जो जोएंट है यह लची ले रहेंगे जो जो ने जो नहीं जो ने कमर विए रहेंगे तो मैं तो रहने करता हूं बड़ा चाहता है मैंने बड़ी सारी वीडियो डाल थे है तो जिसमें कि कोई मैं प्रोफेशनल प्लेयर नहीं रहा हूं एक मुझे अच्छा लगता है उसे बोड़ी की फिटनेस एंशोर हो जाती है जो सोमय है मेरी गुडिया यह भी मेरे साथ में रहने करने लगई अब यह मेरा साथ देने लगई पिछले दो साह से तो मुझे लेके चीटी का अटा राज दे रहें के सिर्सक्राणरे चेलो फुटपासे कनारे या उधर पीछे मैदान में और हम पादर ली जाते है कंभी चापधे जाते हैं तो गाड़ी का कोशिश करता है कि अपयोग आउट सेशन के लिए करें तो पैदल शब्साब्स के लिए सब कोनों टाइम चार-चार-फांच किलमेटर के लिए कुछ इलाज है क्या बताएं चार साल का बच्चा है नमक कम करना पड़ेगा बालों की जड़ों के लिए जबसे जहरी ली चीज़ नमक से बाल गिरते हैं जड़ते हैं नमक हमारी स्किन को भी खायाता खतम कर देता है जो फंगल इंफेशन है सोरीयसिस हैं खारिश फुजलिया है इस प्रित प्रकॉप हैं पित वर्दक बीमारी आप यह जो बारिश शु करनों से बचना पड़ेगा और बाकी तो चारों वाइट पाइजन चीनी भी नुक्सान दाएक है इसे बचके हरी सबजी खिची दले रोटी दाल खाएं फाइबर्स बड़े जरूरी हैं तो फाइबर्स खाने से एलोपी शहरे पीटा कम हो सकते हैं सुबह पत्ते शुबह चटनी आप चटनी से बना के बिले सकते हैं उनका स्मूधी बना के पत्तों के चटनी से बनाई और एक आधे गलास माने में डाल के पी गए हम तो बड़ा अचा उसे बोड़ी डिटोक्सिफाइए होगी बाकी तो सुबह का योगा भ्यास चार साल का बच्चा मेरे गुडि कि यह तो जब यह 3 साल की तो 3 कि साहर शूब करती इसने एक घंटे की 5 यूट कर दिया तो एक हंटे की कभी 6 साथ योग करना कभी 5 से योग करना फिर एक हो एक है इंग होगा उसे हमेशा नियोगी रहती है तो आपका चार साल का बच्चा है तो सो गतिशीर मनाई डेली उस इसको पूरी नाए और श्वाय सतोर मों इसका इनाओ करें तौर यह जब रूदा सार के तब से इसमें वरत रखने शुब गये थे नवरात्रे के भी एक आश्य का वरत रहत रहे हैं। पूरा मांसिक और शारी की इसका विकास अच्छा है उत्तम विकास है तो इसलिए आप वी बच्चे को चार साल के बच्चे को उसको फिजिकली फिट रखें उसको बोडी में टॉक्सिंस नहीं होने जहां बच्चा बजा की चीजिए ब्रेड बिस्कुट गर्जा ग्रेविड लंगर जैसे बदा रोट बीटा मेरा तीज साल का उगया इसने म्पड़न की तारी करह रहें एक भी बढ़े पर आस तक हम लोग जाया की चीजिन लाएक बढ़े बढ़े बढ़ेगा की चीजिन लाएक बढ़े बढ़े पर दसाल चोदा साल की होगी ना एक घर पे ां तक के बच्चे की हाइड कैसे बताएं तो 14 ए हैा धार जांक इवा मेरी एक वीडियो है यूटुब पर है इसे यूटुब चैनल पर ही तु मैरे यूटुब चैनल बेसे फ्रिदा ँ two मेरे बैदा हुने सरह के 18 साल तक के बच्चे की हाइड बता रखिया वो वीडियो जरूर देखने कि नौबल बच्चे की हाइट कितनी होनी चीए उसों देखने अगला बताना श्टर प्रजापत की सनम सन हां सर मेरे को सफेद दाग है मैं भी परेश न हुँ इसका उपाया बताए इसन से क्या नमक कमकर देखाने में के बासी ना करें जिसे की बोडी को ब्लड सर्कुलेशन अच्छा मिले और पिग्मेंट साइस हमारी नोमल हो जाएं तो कि किसी के चैर पर जाइया है किसी की चैरवाई सफेदांगें तो हमारा पिग्मेंट कम यह जादा हो रहा है तो उसके लिए और एक घंटे की सहर करनी है सुबह एक सब्सक्राइब करना है बागी काया कलब वटी वह एक गुली सुबह शाम लेना चाहिए अगर फंगल इंफेक्शन भी है साथ में तो उसके लिए बार यह मेरे से वीडियो कॉल कर लेंगे मैं इस पर प्रेक्टो पर भी अवेलेबल हूं प्रेक्टो मेरा ओन लाइन का कंसल सब्सक्राइब के लिए फोन नमर है एट नाइन थी जिरो फाइफर वन ने डबर फाइफ तो इस पर कॉंटेक्ट कर लें तो उससे फिर मैं देख के बता सकता हूं भी अगर ऐलोवेथिक मैशन की जूरूत है तो शिवनात राए सर थर्टी साल थर्टी साल थर्टी से मेरी अगर आपको वजन बढ़ाना है तो सबजीयां कम खाएं सब्सक्राइब को कम करती है हरी सब्सक्राइब लेकिन दाल पचेंगी तब जब आप सुबेशा दो लगाएंगे पांच-पांच किलोमेट की दो लगाने पड़ेगी सुबह चार-चार-चार-पांच मैं जब जात लेकिन जब स्टेडियम में बच्चे दो लगाते हैं तो इसलिए मैं चाहता हूं कि आप स्टेडियम में जाके दो लगाएं काफी देर तक 10-15 मिंट तक तरह तरह की दन पैठकी तो उससे वजन बढ़ेगा मैनत करने से मालिश करने तिलके ते से सारे भारत में जितने भी लेकर अखाड़ें जितने भी पहला होते मालिश करते हैं सुबह के समय में तो सुबह तिलके त्युल से मालिश करें अच्छा पोश्टी भोजन खाएं अश्वगंधा एक चम्र सुबह शाम अश्वगंधा भी लेगा उसे वजन बढ़ सकते हैं अलोक चोदरी जी सर मैं ब बड़ा ही अच्छा है बावन साल के जितने भी लोग होँगे दुनिया में उन में मेरा अच्छा-कासा नंबर अच्छी खासी रेंकिन गोगी चीरिकल कि तक बीमार नी होगे अगर हम अब सब्सक्राइब निरोगी लगे तो यही को निरोगी रखने के लिए खाना अच्छा लें शुबह मालिश करने तिलके तेज से उसे श्यक्ति बढ़ेगी माजपीशा मजबूत रहेंगी फालतों की चरबी हट जाएगी माजपीश और पतले हैं तो ज्यादा हरी सब्जी ज्यादा ना लेके दालें खालें खिच्री दल्य रोटी खाएं अश्वगंदा का पाउड रेके किस नाम से अनूप सिंधी है हेलो सर्जी मुझे गैस और ऐसी डिटी की प्रोलम है उसका कोई बताएं मेरे से पूछना है तो अपने ग से बनी का चीज़ ऊड़नें आप जब किसी को गाई सैसिडेटी है तो दूद्या दूर्स रिखना लें जब तक किसी को गैस सैसिडेग्य होगि हिराना लें कि ना ले ल्याव डूर्त अप क्रूंड़ने खाएं और सुबह शाम, वौकर खरें, अर्णBig डाएं, तो फिजिकल एक्विटी का ध्यान करें पूरी प्राइटी रखें और हरड मुर्बा ले लें खाने के बाद उसे फैदा मिलेगा राहुल शर्मा जी 27 साल के हैं आइए ब्रीधिंग प्रोलम और मुकस प्रोलम ने थोड़ प्लीज प्रेंड जावल आलू सफेद रंग की चीए नमक भी नमक चीनी मैदा और सफेद रंग के फल जो भी सफेद चीज है यह बल्गों को बढ़ाएगी और ब्रीधिंग प्रोलम बढ़ाएगी यह कफ बनके चिपक जाएगी सांस के नलियों में उससे दिकत होती है तो इसलिए इंचियों से बचना पड़ेगा तो इंचियों से जबसकते हैं और रं59 करें मालिष करने सुबा मालिष करनी पड़ेगी और बड़ान काना सूरँचित ने से पहले जिसे कि उसे बल्गम ना सर्कित ना मने जो भी नियोगी रहनेगी बार्ट की थिकत Node प्रेंट सबढ नि झाएएंगी अगर उ नहीं में दर्दर Das ना रखें अच्छे काम चोड़े हो करें गलत काम से सिकोड लें फ्रिज का पानी नी पिना चाई नी पिना पराथे नी खाना यह सब बीमारी के कारण है बासी बोजन कभी कोई न खाए ब्रेड बिस्कुट रस जो खाएगा वो बिमार होगा आज नहीं तो कल उसका कैलिबर मेरे पापा असी नभए साल की उम्र करते हैं निरोगी रहते हैं तो ऐसे आप निरोगी रहेंगे अगर आप बासी बोजन ने लेंगे सिंपल खाना खाएंगे और दिंचरा को अपनी मूठी में रखेंगे मनमर जी की चीज नहीं खा नहीं दिनेश बवेजा जी कह रहे हैं सर हो सके तो आप अपने सब विवर्स को ब्रहमेचर का ग्यान दीजिए बड़ी अची बात है 27 साल की मुरमेनों ने ये बात कमेंट किया बड़ी अची बात है 27 साल का बच्चा अगर ब्रहमेचर की बात करता तो कितनी अची बात है ब्रहमेचर जो ब्रहमेचरी है एक सन्यासी अच्छे सन्यासी को असली सन्यासी को असली ब्रहमेचरी को और असली डॉक्टर को बिमारी हो नहीं सकती क्योंकि उनको ग्यान होता ह दोल भागती है कि शार या 5 साल से फोटा हूं आड में में बाकि 19-20 इसा ही रहेंगे अगर आप ब्रह्मचर का पाइलन करेंगे ब्रह्मचर की होती है कि बिमारी दूर भागती है मैंने सबी मरीज देखे हैं पिछले डेड़ साल से लोगडाउन में मैंने एक भी मरीज को वापस नहीं गया रिपोर्ट जिनकी पोश्टी थी वो पेशन भी देखे जिनकी रिपोर्ट निगेटी थी वो पेशन भी देखे मुझे तो डरनी लगा जो भगवान शंकर हैं शंकर भगवान के परिवार में नंदी भी है मोर भी है साप भी है के वो हैं दुश्मन है लेकिन वो तो खूष होगे रहते है निगे तो हमें तो किसी वायरस infection से डरनी लगता हमें kis लाइफस्टायल से सब ही ते जो बोड़ और լार्ली है फ़री है तो चरली को सोब करते हैं है इनकली आपना वजन कम करूं यह तो ड्रामे बाजी है शेख पी को कोई वजन कम होता है खाली ऐसे नहीं वजन को कि खाओं जो मर्जी और शेख पी के वजन खाना ही हमें सीमित मात्रा में लेना पड़ेगा दिन में एक दो बार खाना खाएं संतुरित भोजन ने और हम रात को 15 साल हो गए 15 साल से मारे घर पर चक्की है अब हम एक हफ्ते और पाट मिष्टत पीष्ते कि यहां पीछ पीश्टे है उसे निरोगिंगी रहता है पोरे ख़णी सत्व मेरे वजन अरूमर भेकिए आपकी आप वजन और उमर बताएं तब मैं सभास सवाल का चबाद बताना मुश्किल है झो जो जो जाते ही जड़ूप में जाते हैं और हमारे अपर निशानऄ नमनारी बोडी इक सस्वेशां करें बोटी की सुभाइब योगा बहाद करें यह गहंटे और सुभेशाम दोनों टाइम की प्रचार किलो मिटर की सहर करें और खाना सी मित मात्रा कमें में बार खाएं और ऐलो एक जूस सुभेशाम है ले सकते हैं और सुभेह अर पद्दी के भी थोड़ी सी गांट हो जो हल्दी कच्छी हल्दी आते हैं तो पकी हल्दी वो करके वह सुबह लेस्थ ने तो उससे इसकिन की डिसीज नहीं होगी इसकिन में नाजुकता नहीं रहेगी अलका सिना अलका सिना करी है हेलो सर मुझे हमेशा कोल्ड हो जाता है और नेक के अंदर गले में अंदर खाली भी होती है कोल्ड जो होता है यह इनेक्टिविटी से होता है आईरोएज में दो कारण मता हैं कोल्ड के जुकाम खांसी के दो कारण मता है जो कफर हो गया है कफर हो तो जो डॉक्टर के सेशन सुनते रहेंगे तो उनको बश्य चीजों की नोलवज रहेगी और वासानी से बीमार नी होगे तो इसलिए इन बेसी चीजो खुद में अमल करें जिंदकी में और हर किसी को बताएं और इसको मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें जो अगदं के पास मचलिया र्हती उसी पकड़ नहीं आती जो दूर मचलिय आऊंगे जाल में फंस तो जो दूर रहेंगे डॉक्तरों के भाद नहीं करेंगे तो बिमार तो समाज को बिमार होने से बचाने की जो मेरी मुहीं में यहां पर राजी दिख्षी जी अए तहीं बोग study इस फरीशेस मीश्थ इसाङ है झुजरी हुच मैं यह ज्ढ़त आप किसे नहीं रहे तो यह तो फ्रीट है पक्ररइम स सेही में को हाँ पोल्ड रहता है जुकाम तो जुकाम के खासी के दो कारण बताएंगा एक तो इनेक्टिविटी जो आदसी लोग होते हैं उनको जुकाम खासी होता है जो रनी नहीं करते हैं जो पांच-पांच किलोमेटी की रणी करेगा सुबह शाम और वो करेगा उसी नाग की जिली कि निकत्रे नहीं तो आसानी से वो फिर नुक्सान नहीं रहती है दूसरा शुगर वाला खाना ज्यादा दूद ज्यादा चाबल ज्यादा आलू ज्यादा पल ज्यादा मीठा यह जो काम के खांव होता है यह दो कारमा यह ने शुगर और in activity तभी जुकाम होता जो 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 समझ लेगा अच्छी तरह से फिर जुकाम खाएं दवाई सब चेप लगाने की हैं एंटी एलर्जिक दे दी सैट्रीजिन दे लिवो सैट्रीजिन दे दी ऐसा करें इस सब यह पाल्दू बनाने वाली बात है बीमार्यों को शेहिक अंदर छुपा की रखनी चीज़ है इंसे आप यह करें अगर दवाई लेनी है फिलाल तो हरिद्राखंड आती है पतंजली की हरिद्राखंड वादी चमसुबेश आप थोड़ दूद के साथ ले सकते हैं दवाई की रूप में बाल तो शेहिका मल है तो कोई बढ़ाने के लिए लालच नहीं होना चीए जैसे बढ़ाने का काले पीड़े करने का कोई फैदा नहीं है इस वेच्ट नाकरें सुबह मेडिटेशन करें भगवान का नाम ले उससे फैदा होगा बारों को सुछ रखें उसका फैदा होगा बाकि बार बढ़ाने के लिए जो जो ट्राइकोलोजिस सला देते हैं इसकी ले सकते हैं इसका फैदा इसके ले सकताइब ले सकते हैं और रामी प्रामी को मोहन वी जी कह रहे हैं मेरे को kidney में पत्री थे मुझे कौन सा टेस्ट ऐस्ट करना चाहिए और तो पतावड़ा हूं आपको तैसे पता पस्ट करने के लिए किड़नी पुर्म données तो के युवी के एसे और पेट का और दूसरा यूरी टेस्ट करना होता है उसे पता रह जादा पतरी पत्री का इलाज है में कुलती की दाल को बाल के खाएं जैसे मसूर की दाल होती है के विखे, को आज मेरा दाल रानाम में a5 गंटा करे। nine अगंटा करें अधाना कात्री पास वपरेशना करवान पोड़ेशंडे इसम沒有 वारिका निस के लिए और चटपटी मिर्श मसाले की चीजिज ना खाए, ना खाए, ना खाएं, जो स्वामी रांदी जी हमारे घर आ थे उन्होंने इस्टीम काना क्या था लो की काटी लो की को थोड़ी दर के लिए बहुने में स्टीम करने के लिए रख दिया आ खाली बस ऐसी तो ऐसी मिलब स्ट सब्सक्राइम करें और एक्टिव करें रखें उसे फैदा है कम लेश कुमार जी सब क्रूषन क का कोई जबाब नहीं दिया कम्रेश कमाजी ने क्या क्रिश्चन किया था आट साल का पच्छे का कान बैता रहता है तो एक तो उसको चीनी नमक की चीने कम करने सब्जी आदे उसे कड़वा खाना देखाने के लिए आप लाड़ चाव में ये भी खाले ताक आएगगी तब ऐसा लूप हुआ हैं शुभा उसको चार किलोमेटर की दंइग तो मेरी गुडिया ने तीन साल को में तीन किलो में हुं od और पांच साल की उमर में पांच किलोमेटर की वह करती थी तो इसको चार पांच किलोमेटर की रणिंग कराना शुब करें सुबह शाम उसे सारा सिस्टम यहां का उदान वायू शुद्ध हो जाएगी इसकी और एक करन अभेहंतर प्राणायम होता है लंबी साथ लेकर नाग अब बाकी कान में डालने के लिए दवाई अगर पतन दी के बैज से पूछे चाहें तो लेसे दवाई से को फर्क निपड़ेगा सिस्टम को मजबूत बनाना पड़ेगा तो उसके लिए सुबह की मालिश मांच बेगी फिर एक घंडे का योगा एक घंडे की रनिंग इससे उसको फर्क पड़ेगा ने केपी मोर्या केपी मोर्या केपी मोर्या केपी मोर्या केपी मोर्या सर गूड आफ्टनून मुझे लेफ्ट नेजल में सोलिंग स्वैलिंग है और राइट नेजल में एक दाना है प्लीज हैल्प मी यही मैंने पता है इनको भी एक तो रनिंग कर तो उस तरह से उसे गहरी लंबी सांश देने से ना की और साइनस की हमारी है तो आपको रुनिंग करनी है करना और नमक चीनी कम से कम खाने है शुगर वाला ज्यादा ना खाए सफेज रंग की चीज ज्यादा चावल आलू दूद फल मिठा इसे पॉलिप बनते हैं जिसके भी दुनिया में पॉलिप बनेंगे शुगर वाले भोजन से बनेंगे यह तरह का कफ रोग है आई रोध में कफ रोग कड़वा खाना खाएं तब आपका पॉलिप होगा और बाकी पॉलिप है तो एक आयरुवेदिक वैसे बात करके व्रद्धी वाटिका वटी यह एक के गुलिश पैशान में यह आप जो सेशन देखने हैं लाइव सेशन यह लाइव सेशन की हम टाइम लाइन डाल जाएगी 17 मिनट पर मैंने मोटापे का बताया तो 17 मिनट पर एक दमी आपको बटन दबाती आएगी तो टाइम ने नीचे डालेंगे उसका जरूरू फाइदा उठाएं मेरे सभी पिछले भी जितने कुशन आंसर सेशन है और वैसे तो जो मेरा यूटूब का चैनल है लब सारी बिमारियों की बिमारियों को मैंने बताए उसके जुरूर देखें आप यहांसे किया था में परेंगे को करने के लिए हमें थोड़ी से ड्राइफूट से एकसा लेने बसरते यह उसके साथ कंडीशन है कि हम सुबह शाम की लंब लंब डो लंगाये 55 km कि युबह योग थोड़े एक्ष्टा खा लें और ब्रामी वह शर्वत भी आता है ब्रामी का पोधा लगा लेए घर पे तो ब्रामी के पोधे का चट्णी बना की ले सकते है उसका शेटेमी बना की ले सकते हैं एक मिनट सुधिर गोल जी इस सब्सक्राइब करने के लिए बड़ी अची बात है लड़कों की 25 साल तक तो बड़ी इजली बढ़ सकती है लेकिन उसके बाद भी 40-50 साल की उमर में भी हाइट बढ़ सकती है अगर अगर धाई तीन गटे सुबह योग करें और हरी सब्जीयां खाएं खिची दल्या दाल उटी खाएं सिंपल खाना खाएं बासी फूट बिल्कुल ना खाएं नमक चीनी बिल्कुल बंद करने तब हमारी नसों की ब्लोकेश खुल जाती है तब हाइट बढ़ती है तो हाइट बढ़ अशुगंदा का पाउड़र आता है एक चमत सुबह श्याम उसे हैर मिल जाएगी बाकी ड्राइफूट्स भिगो के ले सकते हैं उसे फायदा मिस्तिया आगे अंशुबह श्याम हाइपर एक्टिविटी है जब भी हाइपर एक्टिविटी होगी तो पढ़ाही में बनने ल अच्छा डॉक्टर खुद भी नहीं पीमार होगा सानी से और किसी को बिमार नहीं होने देगा तो आपको अगर बिमार नहीं होना और उसका फैदा उठाना है तो सबको बताएं चैसाल की जब मेरी गुडिया थी यह वाली सोमया तो चैसाल की उमर में इसने रनिंग भी श इसने योग इतना करना शुग कर दिया कि इसको पूरी भगत गटायाद के इसे इसे बाकि पढ़ाई में नमबर मनें अबल नमर की इसकी पढ़ाई है बड़ी अच्छी क्वालिडी की पढ़ाई है इसके भाई का तो एमस में सेलेक्शिण हुआ था इसे इसका जो बतीजा सब्सक्राइब तो उसका इस में 29 रहा इनकी तरह से सिंपल खानपन से रहें सांपन तो बड़ा रात को आठ वे के बाद खाना नीघ काना और शाड़े नोवे तक बच्चे सो जाए घर का महूल इतना साथ ही कोना चीज घर में रात को टीवी ना चले गपे ना मारे शोर ना म के छैरे कि उटाने अग्णों को यौक करते हैं जो तक ले कि जाएं कि उपकर दूर तक लेकर जाए चाहीं उसे उसमें उर्जा सही दिशा में मिल पाएगी। को दिमाग को वाइटल ओरंस है किड्नी को ब्रेन को लंग्स को जो वाइटल ओरंस हो फिर अपरेक्टिव नहीं देगी बच्छी बेजी कुड़िया ने तो साड़े ती साल के उम्र में सारस्वत मंत्र की दिख्षा ले लिए ती तो ग्यारा माला डेली करती है रोज तो उसस उसकी चट्नी बना के चट्नी मराई थोड़े आदे गलास पानी में डाला और उसमें थोड़ा मिश्री मिला दिया ऐसे दे दिया उसको तो उसे फैदा हो सकते है ड्राइफूट्स भी खाने को दें से इसे पापा जो नीद आने के लिए उनको मैनत करनी सिखानी है चलना सि पापा को मालिश रहे उनकी जिसे कि मालिश करेंगे तो नकी हिम्मत पन जाएगी अनको हिम्मत बंगी और बार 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 कुछ मुझ रूटा ना करें उनका जितनी जरूरत उतना खाने को दें लाड़ चाव में लोग्वजी आप यह सर्बत पिलो बावजी आप यह चलना फिरना उनको आलास हुआता है या में चलने फिरने के हमद नहीं रहती तो मेरे पापा तो दो ये टाम खाना खाते हैं दिन भर में बाक़ी फले लेते तो निरोगी रहते हैं तो इसलिए अगर उनको healthy बना रहा है तो करें थोड़ी बागवानी करेंगे पशों में भी पोदों में भी मिभी में बाइए चार कलाएं होती है पशोन्म में आठ कलाइं होती है कियो हैं कि अ क्वह बाहर देखाना चाव है अच्छछ तो ऐसे मैं से ऐसे इस उनके साथ जो आप एक बार पतने के वैद को दिखा सकते हैं वैसे मुझे लगता है कि मैटबोलिज्म कहीं से डिस्टरब हो रही है आपकी लाइशाल में कुछ कमी अखान पर रहें तो आप मेरे साथ से चार-चार किलोमेटर की रनिंग करना शुब करें दोनों टाइम तो उससे ज्याला फैदा हो जाएगा यह बोडी किड्नी के ओपर कुछ ना कुछ असर पढ़ रहा है किसी चीज़ का जो आपने चेंज किया लाइफ में तो उसको ऐसे करके देखने बाकी तो कुलती की डाल ले लें सुबहें हाफते में दो बार तीन बार कुलती की दाल बना प्रकृती है मेरे कफ प्रकृती है मैं क्या खाओं क्या ना खाओं किस मोसम में क्या खाओं क्या ना खाओं जोलाई अगस का चो मासे को मुझे क्या खाना है फिर मुझे जनुरी में क्या खाना है तो इस तरह से मुझे कंसल करते ने अपने प्रकृती के साब से मोसम के साब से हमारा खान पार नए सेन कैसा हो कि हम बिमार ना हों हमें दवाई ना खानी पड़े तो इसके लिए अश्णी कुमार सिंग क्लास टू जे बोन मैरो सेपरेशन है डोक्टर्स ने बोन मैरो करवाने के लिए एक रूमीर कुलई रॉक्ट से पन्सकरमा ट्रीप्मेंट के लिए कुछ तो उसमें तो गेहूं को ज़ारे करीं हैं ना चाहिए उनको और कितनी उमर है कितना वज़न ऐसे जरूर बताए मेरेको उमर वज़न बताएं जिसे कि मैं उनको क्या करने के लाइकर लाइब स्टेशल में क्या चीज़ना मैं बतासता हूं आप मेरे को कंसल्ट करें मेरा जो उसका वो है जो प्रेक्टो पे भी मैं ओनलाइन अवेलेबल हूं और लाइबरेट पे लिए तो मेरे स्टाफ कभी-कभी आंसर देते हैं करने का नहीं कि नाम से रमनीजी इस ड्याइस करने का उपाये वो हमारी और इनाकलू इसा कोशिश करों सुबसान दियाज में वहारी किया ऑलकू ऑनड़ि को करने सीयल्फो पडूह कोरें नहीं जित्ञानलाना का भूष widok बिल्कुल बहूं काने है। ज्यादा दूद के प्रोशनह ले सिंपल उबलवा खान खाना खाने तो यादा चाहरेगा और वरकत dollarsaw rise और और मोद सोबहर का मुबाल के पीने पईने से फैदा हो सकते है और जो जो फैदा होगा जाद है योग और प्राणाम से फैदा होगा उसका पूरा लाग उठाएं और गोख्रु का काड़ा बना के भी ले सकते हैं उससे बड़ी जल्दी के हैल्द अच्छी होगी लेकि मेहनत करें कोई चीज लेने से कुछिस नागरे भी मेरे यह खालूंगा तो म फिट्नेस का लेवल हाई करना है किड्नी को उस लाइक बनाना है कि वह बोड़ी का ब्लड फिल्टर करें उसके लिए मैनल से काम चलना पड़ेगा खाली कोई चीज लेने से नहीं फर पड़ेगा मैं कभी भी उसमें नहीं रहता जैशी कृष्णा परमेश्य जी मोली शुवस्ष्य मोर्स्कारा खाए तो सुवह जुके सुवह था क्यों में की रनिंग में त Nurse 9-95 की बौक करके देखने पहले वह करते हैं जहां चार-वांच्पल के फिर पूर्स यहां वह नियंग और जाता है ए तो सारे बल estás up या दिये के लिए नश ना मतांतें आशीais इसल मेरय ऑछा इस और वी कर अचता इस ओर घ्टरणाई की यह फ्रहां मैं और 15 ऱ नगे तो या कहना है तो मैं कि महाओ मैं जब। एअ शब्लवी ने nepied तो कि छिए जकी में योँ पृण रहते में दाया तीन व्री तो कि ज़तें में मैं पांचाव जी निगते रहat तो उसमें कभी भी कुछ खाके नहीं आता जिसे कि योग प्राणाम करके वहां जाके फिर में ले लूं तो अच्छा रहता है तो इसलिए आप उजय प्राणाम करें थारेट के लिए आसन वी होता है वो मेरी वीडियो है यह वो भी देखें आप करनें कृष्च जी आया है है हेलो सर मेरे का मा की फुल बोडी की फडियों में दरत रहता है यहए हो में पूरी शेक तो में काली जीरी जुनчики चल़ हुआ है उनको इंका पाउडर बना लें कि पोना पोना चमर सुबशाम नावाय पानले के साम्तिंग करें सुबिशारें दें चावल केला द्ही जूस खीरा जू फानी ऑटकल नहीं इन dif którą कहा, थे वाईव को सभ़भवाbon मोटें, औरुने वाईव केसरओ को से गारुमेद का लेर्फ नहीं सूंज मुझा और चावल केला दही जूस खीरा मुली इससे भी बचार होना पड़ेगा आपको सोरेसी समनी सिंग जी तो मेरी वीडियो है इस पर सोरेसी फंगल इंफेस्टन कोज दे के बारे में 27 मिट की वीडियो है 27 मिट की वो पूरी वीडियो देखे सुने के वल लाइफस्टायल को चे कि वीडियो थी से व मют的 वो आपके समया से में केक्न सोरेसिं है रिवर्श करना चाहिए लिए Random को वापस करना चाहिए व्रहमे चल्शका अपरें virtual घंटा सुबहें 24 मिल ए इस तुछूर सार जिन्द की जिए जिए आप लोग जो चत्पती श्वाजी महाराना प्रताब जैसे जिन्द की जिएंगे उन्हें बीमारी चूनी सकती मेरे तो आदर्स है मेरे तो आदर्स है आचारे चरक आचारे शुशुत आचारे वागभट वोरों 700 साल तक जिये थे मैं तो उनकी तरह से मैं एक वीडियो बना रहा हूँ अभी एक तो कल मेरा एक वीडियो आएगी कि हमारे बच्चे ओलंपिक में जीते मैडल जीते हैं उसके लिए आगरे 13 साल की उमर के बाद हम निरोगी रहे हमेशा आगे निरोगी रहें हमें तो उसके लिए हम क्या करें क्कान पान जाना का genuine क्ला कैसे क्या क्या लेना क्या ये नेरत करना वो वीडियो भी एप जम जैनल 23 चैनल है इसको चैनल है उसको जरूर आप सब्सक्राइब सब लोगों को बताएं अभी मैं लाइव रहूंगा तो आप लाइव सेशन करें लेकिन जितना आप सारी वीडियो देखेंगे तो हर बीमारी के बारे में वीडियो है उससे आपको बड़ा लाब मिलेगा क्या था क्या था एक मिन नहीं मैंने आंसर नहीं दिया पूरा क्या थ सुर्य कोश्री सिस्ट इस स्वाइबर के बिटीज है मोटाप है शाम को सुरह चिपने से पहले खाना खाना पड़ेगा सुछ यग करना पड़ेगा दुनों टाइम सुबहर शाम ओकिंग रनिंग जो पॉसबला हो करने पड़ेगी और स्फोरेश सिंस्ट्रिक अपने नाप तो synthetic प्रणने से क्या नुक्सान होता है 50 लाख लोगों ने देखी फिर मैंने बनाई कि Indian toilet यूज करने से क्या फायदे है Western toilet की use करने से कैसे बीमारिया होती है तो वह 130 लाख लोगों ने देखी मैंने fungal infection की video बनाई कि फंगल इंफेस्टेंट से क्या नुखान क्या क्या कैसे ठीक होगा स्वाइब फंगल इंफेस्टेंट वह 166 लाक लोगों ने देखी कि अगर कोई लिफ्ट में फ़स जाए तो हम कैसे बचा सकते हैं तो करोड़ों लोग वीडियो देखते हैं अगर उसमें सचाई है तो देखते हैं आप सचाई का पालन करो सहला मिलेगा सोरेसिस के लिए खान पर नहीं सुधाना पड़ेगा बीमारी तो दुन दबा के भाग कि अगर आप चोकने हो जाएंगे आप जब चुकने नहीं होते एशर राम की जंदकी में रहे जो मरजी खाली सौगऑ तब बीमारी घर कर लेती है बिमारी पालतू बन जाता है बिमारी हमारे घर में तो वहकर में पालतू ने देना शेपको उसको स्सम्द्र फार्टिर के यह जब तक कि आपका लाइफ चैल का फायदा मिनने लगे आपको अब भी को अब प्लीज से अबावती थारे रोंगा तर्फ मेरे वजन 50 किलो और कैसे कम करूं पचास किलो करने पचास किलो वजन वजन तो कम करने की कोशिश नहीं करने चीए बीना सिंग ने पूशा है बीन आब बड़े वजन कम करने का ऐगी तरीक है कि इंट्रिमिटर फास्टिंगो एम लोग 15 साल से इंट्मिटर फास्टिंग को फोलो करते हैं तो हम लोंको उसा फैदा मिलता है मेरा तो 35 साल से 46 47 तो 35 यह सो बटा हेल्दी मेरा शेहिर रहता है दस किलो मिटीक लह नगस कर लेत तो इसलिए वह वीडियो मेरी 55 लाख 55 लाख लोगों ने देखिए मेरे फेस्बूक पेज पर है जगदंबाबी के नाम से फेस्बूक पेज है तो मेरी यूटूब चैनल पर भी है दुनिया का सबसे अच्छा बेडरूम बच्छा दाने के लाब इस नाम से वीडियो है तो ज चारों लोग स्मार्ट फैमिली हमारी चारों लोग हम हेल्दी रहते हैं क्योंकि हमारा खानपन नहीं से मुठी में होना चाहिए चार साड़े-चार भी सारे घर के लोगों को उठना पड़ेगा फिर आप लोग निरोगी रहेंगे शांगवा खाना सूर्चिप्रे से पहले इसार पाट निकाना तब आप फैलती रहेंगे से अधोरे पडियर पर्मेश्वर जी रहें धातू रोग है तो तो जल्दी खाना चैए जल्दी उड़ायए भारी चीजा लें सब्सक्राइब योगा भ्यास करें उसे फैदा मिलेगा बेल-पत्तर के पत्ति खाज को यह तह सबस्क्राइब गएफ मेरे को गैस बहुत हो रही है मैं और हुआ इसवेवर बाइमिन नेंगी है बावासीर का ओप्रेशन भी किया एक मंत हुआ है गैस बहुत बनती है और पेट साफ नहीं हो रहा है क्रिप्या करके बताएं आपको दूर से पनी चीज छोड़नी पड़ेंगे तो बड़े सारे लोग के परशानी है मैं जल्दी ही लाइव होने वाला हूं करनाल प्रस के चै ही दोो हो जब तक पेड़ में किया सैसें डिन है तो मुश्कि로 से पछने वाला ब weigh-मट नालें जो मुश्कतिर से पछने आप दो बेकर के प्रोड़र भूड़े को चीजंगाईर एक के ब्रेड्य जंध्र difू नालें चांदे ई Cap'ti न खाय यह धाना पड़ेगा हमें तो हरी सब्जी खिची दले दाल उटी खाने पड़ेगी इसका पूरा लाब उठाएं और अगर है गया सैसी डिटी तो पतंजली का हरड मुरबात है हरड मुरबा वो खाना खाने के बाद एक हरड था लें उसे बड़ा लाब मिलेगा उसे बड़ा सेशन देख लिए तो बिमारी कोई पासुट बाहल यह गया है अगर मेरे चारी वीडियो देखें आप यूट्यूब की उन में आपको मोटिवेशनी प्लेगा कि थारेड होती है तो सब क्यों हो गया है थारेड खराब हो गया हमने बेच खाई थायरेड हमने कब्ज कर ली तो हमने शही को बेच दिया हम शही को कि मर्यादाओं को अपारन करें निरोगी रहने के लिए हमें चुकनना होना पड़ेगा तो मैं कदम कदम पर आपको कॉंशेस बिनाओंगा आप सारी वीडियो देखेंगे तो आपको बड़ा सार उसमें different perspective मिलेगा different angle मिलेगा आपको आपको बिमारीच को ञांक करने का लाइक खरने गर्र्रेंगा तक किसी को नपीर DV ऄसकती सारी वीपारी से को ठीक कर लिया जाए करिमा क्या प्रेति का पूरा हो गया नहीं हो गया गया अधिक दी का मैंने बता दिया दूद दूसरे बनीशीना ले और बोज़र पे कंडोल करें सुँभे मारिश करें पूरिवी बोड़ी की सिर्टी से सुभे एक जिद्धा योग करें और जिसको जो भी बिम पारी चूमंतर हो जाएंगी सिंपल उबलावा खाना देंगे खूब मेहनत कराएंगे यह काम घर पे करेंगे तो घर पे ठीक होसा है घर पे अक्सर लोग करते नहीं ग्रामे बाजी करते हैं कि मैंने तो आदे घंटे कपाल भात कर लिया मैंने तो 20 मिनट योग कर लिया इससे लिकोरिया वाइड डिशार्ज के बारे मताएं नाइ नींद लेट आती है पांच घंटे चाले से वोमन नो हेल्थ इशू सर हां बड़ी अच्छी बात है पृती जी करें कि परेको को को हैल्थ इशू नहीं वैसे वैसे नींद लेट आती है तो इनको रनिंग करनी पड़े तो बीस मिट तो देने पड़ेंगे शेय के लिए तो इसका ध्यान रखें तो फिर फैदा रहेगा बाकी ब्रामी का एक शर्बसा बना के ले सकते हैं आप सुबह शेयक सा बना के लिए ब्रामी के पत्तों की चटनी बना ली और वह सुबह ले एक आदे ग्लास पानी में डा के लिए उसे बड़ा चलेगा बाकी तो कोई दवाई की जरूते मेधावटी आती है वैसे मेधावटी एक ओली डेली ले सकते हैं अदर्वाइस तो मेहनत करने सी निंदा जाए जो मेहनती व्यक्ति है उनको तो ऐसी गहरी नींद आती है मैं दस बेस होता हूं सुबह चार तो बड़ी अच्छी नहीं दाती है इतना ट्रैफिक एजी टी रोड़ देखिए बाहर सारा जी टी रोड़ पर अच्छी गहरी नहीं दाती है मुझे को दिकत नहीं होती है लिकोरिया वाइड डिशाज के लिए एक बार देखने कि यह नॉमल वाइड डिशाज आजा सब्सक्राइब करें तो उसके उपर फिर आप ओन लाइन कंसलिटेशन कर लें और अगर कोई इसमेल नहीं है आपने यह उसका टेस्ट कर लिया डिशाज का तो फिर आप लाइफचेल ठीक करके कर सकते हैं लाइफचेल ठीक रखें हफते में एक वरत रखें जरूर श्याम योगा और मालिश करनी है योगे श्यमा गोडीविनिंग जी थैंक्यू जी केपी मोरे जी थैंक्यू जी परमेश्वर पटेल जी कूरियर वाई डिशाज चंदर शेखर गुपता मेरी बेटी 11 साल की है और 6 साल से थारेड है एक जिमा है एक जिमा है आप आपसे आपका इर प्रेक्टो पर भी हुम है यह लाइबरे प्रेक्टो पर बहुत सारे लोगों का आता है रिश्टेशन होया था उनका तो लिंक मेरा इस मोबाइल नमबर पर आप वो करें बैल मारें तो आपको पास लिंक पहुंग जाएगा उस पर रिश्टेशन करवा के आप कर सकतने बा यह द्हान हनब पर प्रिया जो स्वामी जी सर चार महीने से मुझे लोगा लेकिन दोनों ठीक है सर अब मुझे हड़ियों की से कटकट की अवाज आती है यह वायू बड़ी हुए आपके शे में जो एड़ी में दर्द बताया है तो एड़ी में दर्द के लिए एक तो उड़द राजमा छोले पनी मटर ना खाएं फिर चावल, केला, दही, जूस, ठंडी ची ना खाएं हड़जोड की बेल होती है हड़जोड की बेल घर में लगाने उसकी एक गांट मसूर की दाल के साथ बना के जैसे हलका सा उसको फ्राई सा कर लिया हड़जोड की गांट होती है उसमें ऐलोएरा जैसा उसका लिसलिसा सपन होता है तो उसको थोड़ा सा फ्राई करके फिर मसूर की दार के साथ बना के ले ले फिर AD की जो उसमें दर्द नहीं होगा और बाकी तो योग करें प्राणायम करें मालिस करें इससे फैदा मिलेगा और वैसे पतंजी की पिडान तक बटी आती है कि गोली सुबशान वो भी वायू को करते वात्रों के लिए बड़ी अच्छी रहते है जिसको भी शेयर में दर्द है या जोड़ों का दर्द है हील में दर्द तो पिडान तक बटी है कि गोली सुबशान दे ले उससे बड़ा लाम मिलेगा कि प्राची चोहां जी हलो सर मुझे मैं में ब्रου्लम में अध्र यूदर साओ किलो है मेरी एक नो साल 16 जाओ की बेटी है तो मैंश्टर्र प्रॉल्म नहीं का मनारा हमारा हार्मोनिल इंबैलेंस हो गया घरत लाइफ्षाय से होता है हफते में एक वरत भी रखो आप बिरूर रात को खाना सुर्द शिप्रेंस से पहले खाओ सुबह बोडी की हफ्ते में तीन बार मारिश हो पूरी बोडी की तिल के तरह से टाइट हासे और सुबह डेली एक देट हंटा योग करो ब्रह्मूर्थ में गीता ओनलाइन लाइव नाम से यूट्यूब चैनल है गीत है तो पतंज़ों के वएद हर जिगा फ्री और कोर्ष कोष कंसल्टेशन देता हैं बेशख दवाइं ना लें कि उससे सला लिने जरूर कोंवी किसी बिमारी है तो पतंज़ों के वैसे पूरे भारत में हर जिले में लबख काफी सारी तसीलों में पताजिए के बाइद उसे दवाई आप बेशक ना भी लो लेकिस सला जरूर लेकर आओ आप कि मेरी बीमारी क्यों है मेरी बाद पितका क्या बढ़ा हुआ क्या खटा हुआ इस मौसमें मैं क्या खाऊं क्या न खाऊं जरूर ले ले जैसे मुझे खुशी होती है एक सही दिशानर देशते कि उनको भी खुशी होगी और आपको भी जरूर अच्छा लएगा आप इसका फैदा उठाए हमारा हॉस्पिटल पूछा कहां पे है तो हमारा हॉस्पिटल जगदंबा बेबी केर करनाल हर्याना में है यह मेरा एड्रेस भी है एड्रेस नहीं है इस करें इसकी ज्लूर अब ऑक्स नामसे विमला नेगी इसने कैसे ले सकते हैं और लाइबरेट पे रैसिए सरे तो इस Castle करेंगे तो मेरा लिंक आ जाएगा उनलाइन कंसलिडेशन का और हमारा एड्रेस वगरा भी आ जाएगा होस्पिल के सारा शीव प्रजापत करें कि मेरे प्रशन का उतर नहीं दिया सर आपने शीव प्रजापत जी फटाफट एक बार क्यूशन बेज़ दिये जल्दी से बहुत लोगों ने हरियों गुरु जी हरियों जी और त्हैंग्यू बोला है तो सब लोगों आप जोडने के लिए धनवाद अंगली अपने आप हिलती है कभी कभार वाइबरेट होती है यह इस वात रोग ए जो प्रजापत तो इसमें सिकल सेलिनीमिया का इलाज सिकल सेलिनीमिया का इलाज पहले बीमारी का डेटेल उमर वजन बता दें बेटी 11 साल की है वो चैस्टो शत्तर और एक ही आना है आपसे ज़्यादा में बताते हैं पर होता नहीं है कॉण कोटा में रहते हैं कुटा में बता है कोटा में मेरे शादू रहते है सतीश मित्र जी कोटा से हैं चंद्र शेकर गुपता के लिए आते हैं प्रेक्टों पे भी करें आप और लाइबरेट पे भी कर सकते हैं तो कर लें उसे बात हो जाएगी अधर्वाइज महाँ पतंजली के वैद को दिखा लें सत्य कामेश्क टाइब डाइबेटीज के टेक फूट्स इन दा मॉर्निंग और ब्रेफास्ट हाँ ब नुसान देती है उससे दिकत होती है बागी बीच में जामनुगरा भी लेते रहें अनार लेते रहें कि शोवित कुमार सिंग गरिमा कि क्या हुआ है है कि क्या हुआ है ना मेरा कंश कुमार सर मेरे वाइफ के सीने में दर्द रहता है उसका कुछ लाइफ चैनल कुछ न्यभी चैनल के लिए ठीक करनी पड़ेंगी जो मैंने कि अचरति जल्दी उठना और सुबह तीन चार-पांच किलो मेंत आए शाम को भी चाह किलो करें दो गंटे सुबह बोड़ी के लिए देने पड़ेंगे एक अदा घंटा शाम को भी देना पड़ेगा तब बोड़ी हमारा काम करेंगी चोबिस हिंटे तब हमें मिल सकते हैं है यह सब्सक्राइब करने के लिए बता दिया योगे शर्मा जी काफी विसारा बता दिया मैं सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करें बैल का बटन भी दमाएं जैसे कि सभी लोग नॉमल लाइफस्टाइल ठीक करने के साथ ही ठीक है और जादवाया ना खने पड़ें थेंक्यू